Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. मैं हूं आपकी इंग्लिश टीचर प्राची वर्मा और आज हम डिस्कस करेंगे इंग्लिश का सिलेबस ओवरव्यू NCERT के हिसाब से। इंग्लिश के हमारे 8th standard के सिलेबस में दो बुक्स हैं, हनी ड्यू और it's so happen. Honeydew जो है वो हमारी मेन कोर्स बुक है और it's so happen हमारी सप्लीमेंट्री रीडर है जो हमारी रीडिंग को सप्लीमेंट करेगी यानी सपोर्ट करेगी। हम स्टार्ट करते हैं हनी ड्यू के डिस्कशन से, जिसमें कि पोएम्स और हमारे चैप्टर्स का इक्वल मिक्सचर है। हमारा फर्स्ट चैप्टर है the best Christmas present in the world. अब प्रेजेंट क्या होता है? प्रेजेंट एक गिफ्ट होता है और जैसे कि आप सबको पता है क्रिसमस जो फेस्टिवल है वो फेमस है गिफ्ट्स देने और लेने के लिए। तो हमारा जो best Christmas present in the world है, ऐसा कौन सा प्रेजेंट है, आखिर ऐसा कौन सा गिफ्ट है जो कि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बेस्ट है। उसके बाद आती है हमारी एक पोएम जिसका नाम है the ant and the cricket. यहाँ ये जो क्रिकेट है वो क्रिकेट एक्चुअली गेम वाला क्रिकेट नहीं है, वो हमारा एक इंसेक्ट है। जैसे कि आपने ग्रास हॉपर का नाम सुना होगा जो कि ग्रीन कलर का होता है, तो क्रिकेट यहाँ पे ब्राउन कलर का होता है। तो एंट और क्रिकेट के बारे में यहाँ पर एक पोएम है। सेकेंड है द सुनामी. सुनामी आप सब जानते हैं वाटर से रिलेटेड, पानी से रिलेटेड एक डिजास्टर है, एक नेचुरल कैलामिटी है, मतलब नेचर से होने वाला एक डिजास्टर है, जिसके बारे में हम इस चैप्टर में रीड करेंगे कि शायद उसकी वजह से बहुत ज़्यादा तबाही मच गई हो, लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो, उसकी एक स्टोरी है। सेकेंड है, सेकेंड पोम है हमारी ज्योग्राफी लेसन। अब हम इंग्लिश का सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं तो हम इसमें ज्योग्राफी का चैप्टर तो पढ़ेंगे नहीं, लेकिन ज्योग्राफी लेसन का मतलब है शायद जो पोएट है हमारा इस पोम का, वो ज्योग्राफी के लेसन से मिलने वाली किसी सीख के बारे में यहाँ बताना चाह रहा हो। उसके बाद हमारा थर्ड चैप्टर है ग्लिम्स ऑफ द पास्ट। यहाँ ये जो ग्लिम्स है, ग्लिम्स एक्चुअली ग्लिम्स का मतलब होता है छोटे छोटे हिस्सों में हमें किसी चीज़ का याद आना, किसी मेमोरी का याद आना। तो यहाँ जैसे कि पास्ट लिखा हुआ है तो ग्लिम्सेस ऑफ द पास्ट का मतलब है पुरानी चीज़ों के बारे में छोटे छोटे हिस्सों में हमें कुछ मेमोरी याद आ रही है। उसके बाद हमारी एक पोम है Macavity the mystery cat 50। Macavity यहाँ पर उस कैट का नाम है और एक मिस्ट्री कैट के बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। मिस्ट्री मतलब खुफिया, जिसके बारे में कोई खुफिया राज छुपा हुआ हो, वो हम पढ़ेंगे इस पोम में। नेक्स्ट है Bipin Chaudhary's lapse of memory. Bipin Chaudhary यहाँ पर हमारा हीरो है, इस स्टोरी का हीरो है और उसकी मेमोरी लैप्स के बारे में बात कर रहे हैं। मेमोरी लैप्स का मतलब, लैप्स मतलब कुछ चीज़ चले जाना। जैसे फ़ोन में हम नहीं देखते लैप्स हो गई मेमोरी या, या फोटोज लैप्स हो गई, अचानक से गायब हो जाती हैं, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे मेमोरी में से कुछ हिस्सा गायब हो जाना कहते हैं हम लैप्स इन दी मेमोरी। जैसे हम मूवीज में मेमोरी लॉस भी कहते हैं, याददाश्त चले जाना। तो Bipin Chaudhary's lapse of memory के बारे में बात हो रही है। द लास्ट बार्गेन, बार्गेन करना भैया मेरा तो सबसे फेवरेट काम है, क्योंकि जब भी मैं मार्केट जाती हूँ मैं हमेशा भैया से बोलती हूँ भैया ठीक ठीक लगाओ, थोड़ा तो कम कर दो। उसी एक्ट को हम बार्गेन कहते हैं। तो यहाँ जो लास्ट बार्गेन की बात हो रही है ये उसी बार्गेनिंग की बात है, किसी की शॉपिंग स्टोरी है जो हम यहाँ पर इस पोएम में जानेंगे। फिर आता है द समिट विद इन।
समिट क्या होता है आखिर? समिट का मतलब होता है किसी माउंटेन का टॉप मोस्ट जो पॉइंट होता है, सबसे ऊपर का जो पॉइंट होता है ना, उसे हम समिट कहते हैं। मतलब हम समिट पहुँच गए, हम माउंटेन के टॉप पे पहुँच गए, हम किसी पहाड़ के टॉप पर पहुँच गए हैं, उसे हम समिट कहते हैं। तो समिट विद इन, विद इन मतलब हमारे अंदर की बात हो रही है। तो समिट विद इन चैप्टर में शायद हम अपने ही डर को, डर से उभरने के लिए जो सीख है, जो मोटिवेशन है हमें शायद से वो यहाँ पर मिलेगी। नेक्स्ट आता है द स्कूल बॉय। बहुत ही सिंपल सा टाइटल है और स्कूल बॉय में हम इसी बारे में बात करेंगे, किसी स्कूल बॉय की जर्नी को डिस्कस करेंगे। This is Geordie's fawn. Title बहुत ही इंटरेस्टिंग है, लेकिन उसके साथ साथ हम इसमें बहुत ज़्यादा क्यूरियस भी हैं। क्यूरियस मतलब हमें जिज्ञासा है ये जानने की कि आखिर इस चैप्टर में बात किस चीज़ की हो रही है। नेक्स्ट हमारे साथ है the visit to Cambridge. Cambridge आप सबको पता होगा, आपने मूवीज में या न्यूज़ में देखा होगा, इंटरनेशनल लेवल पर बहुत बड़ा कॉलेज है कैम्ब्रिज। बहुत बड़े बड़े राइटर्स, ऑथर्स, पोएट्स यहाँ से पास आउट हुए हैं। तो कैम्ब्रिज का एक विजिट है शायद से हमारा यहाँ जो मेन कैरेक्टर है हमारी स्टोरी का, वो कैम्ब्रिज में एक विजिट कर रहा है, एक बार वो वहाँ पर घूमने गया हुआ है। When I set out for Lyness. Lyness क्या है? लाइनेस एक प्लेस है जिसे हम सुपर नेचुरल कह सकते हैं, मतलब वो थोड़ा सा गॉड की स्टोरीज से रिलेटेड है, है ना। तो उसके बारे में है कि हमारा जो हीरो है इस पोएम का, ही setting out for Lyness. Set out करने का मतलब होता है पैक करके वहां पे घूमने जाना, सेट आउट उस प्रोसेस को कहते हैं। उस बारे में हम देखेंगे। A short monsoon diary. Diary कुछ लोग मेंटेन करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं। कुछ लोगों को जिनको मानसून बहुत पसंद होता है वो अपने सारे एक्सपीरियंस को एक डायरी में लिख के रख लेते हैं क्योंकि उन्हें अच्छा लगता है। तो यहाँ पर शायद से हमारा जो राइटर है उसने मानसून के बारे में अपनी डायरी में रिकॉर्ड करके रख लिया है अपने फीलिंग्स को। नेक्स्ट आता है on the grass grasshopper and cricket. अब ग्रास हॉपर और क्रिकेट जैसे मैंने कहा था कि बड़ा ही कंफ्यूजिंग होता है, एक ग्रीन कलर का होता है और एक ब्राउन कलर का होता है, और दोनों दिखते बहुत ही सिमिलर हैं। और शायद से हमारे इस बुक के जिनने इस बुक को बनाया है उनको ग्रास हॉपर और क्रिकेट बड़ा ही पसंद है, इसलिए उन्होंने ये लेके रखा है कि फिर से एक और पोएम दे दी ग्रास हॉपर और क्रिकेट के ऊपर। नेक्स्ट है the great stone face one और टू। अभी चैप्टर बड़ा है इसलिए हमने इसको दो हिस्सों में बांटा हुआ है। ग्रेट स्टोन फेस से आपको क्या याद आता है? ग्रेट स्टोन फेस से मुझे तो ये याद आता है कि यूनाइटेड स्टेट्स के जो प्रेसिडेंट्स हैं उनके फेस जो हैं वो एक बड़े से पहाड़ जैसे पत्थर पर आ, उन्होंने इंस्क्राइब किया, मतलब पत्थर के ऊपर फेस बनाया हुआ है, है ना, उसे हम ग्रेट स्टोन कह सकते हैं। उसी तरीके से एक ग्रेट स्टोन फेस के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। यहाँ खत्म होती है हमारी main course book honeydew. Next हम बढ़ते हैं इट सो हैपेंड की तरफ, जो कि हमारी है सप्लीमेंट्री रीडर।
अब इसमें सिर्फ 11 चैप्टर्स है, इसमें कोई पोम नहीं है। तो जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है वो है how the camel got his hump. अब यहाँ पे गौर करने की बात यह है कि हम्प क्या होता है। जो कैमल के ऊपर एक उठा हुआ हिस्सा होता है उसे हम हम्प कहते हैं, जिसमें वो पानी और खाना स्टोर करके रखता है क्योंकि वो डेजर्ट में, रेगिस्तान में रहता है। तो कैमल के पास वो हम्प कहाँ से आया, शुरुआत से था कि नहीं था, उसकी बैक स्टोरी को हम यहाँ पर पढ़ेंगे। चिल्ड्रन एट वर्क में हम गेस कर सकते हैं, एक तुक्का लगा सकते हैं कि हम शायद से चाइल्ड लेबर के बारे में बात करेंगे या किसी ऐसे बच्चे के बारे में बात करेंगे जिसे काम करना पसंद हो। तो चिल्ड्रन एट वर्क भी एक बहुत ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है। सेल्फिश जायंट, सेल्फिश आप सबको पता होगा कि सेल्फिश कौन होता है, जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है। और जायंट कौन होता है? जायंट वो इंसान होता है या वो वो क्रिएचर होता है, कुछ भी वो ऐसी चीज़ जायंट कहलाती है जो बिग से भी ज़्यादा बिग होती है। बिग मतलब नॉर्मली बड़ा होना और जायंट मतलब बहुत बड़ा होना जिसका हम मेजरमेंट नहीं कर सकते। The treasure within, within मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था हमारे अंदर की बात, और ट्रेजर का मतलब होता है खजाना। तो कोई एक ऐसा खजाना, एक कोई शायद से कोई टैलेंट हो, कोई खूबी हो जो हमारे अंदर हो, उसके बारे में जानना, इंस्पायर होना और मोटिवेशन के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। प्रिंसेस सितंबर, प्रिंसेस की कहानियां हमने बचपन में तो बहुत सुनी होंगी, परियों की, रानियों की, राजकुमारियों की। उसी तरीके से हम एक ऐसी प्रिंसेस के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम ही सितंबर है। नेक्स्ट आता है द फाइट. लड़कों के लिए शायद से ये चैप्टर बहुत मज़ेदार होने वाला है क्योंकि फाइट करना उनको बहुत पसंद होता है। द ओपन विंडो, अब ये एक ओपन विंडो की कहानी है जिसके शायद हमें बाहर जाना हो सकता है या अंदर आना हो सकता है या हमारे लिए एक साइन हो, एक जरिया हो अपने आप को पहचानने का। फिर जलेबी, जलेबी से तो हम, मेरे मुंह में तो पानी अभी ही आ गया क्योंकि मुझे जलेबी बहुत पसंद है। सबसे फेमस स्वीट डिश होती है हमारी कंट्री की जलेबी। तो उसी में हम ये देखेंगे कि जलेबी के ऊपर आखिर ऐसी कौन सी कहानी है जो हमारे सिलेबस में है। फिर आता है कॉमेट वन और कॉमेट टू। जिन बच्चों को साइंस में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है वो ये चीज़ पे गौर कर सकते हैं कि कॉमेट क्या होता है और कॉमेट के बारे में कौन सी स्टोरी दी गई हुई है। कॉमेट वो रॉक्स होते हैं छोटे-छोटे जो स्पेस में होते हैं अर्थ के बाहर, और जब वो अर्थ के अंदर आते हैं ना तो वो हमें टूटते हुए तारे की तरह दिखते हैं, उनको हम कॉमेट कहते हैं। तो शायद से अब आपको इंटरेस्ट आ गया होगा कि कॉमेट वन और कॉमेट टू में क्या स्टोरी होने वाली है। और लास्ट जो हमारा चैप्टर है the ancient education system of India. Ancient मतलब होता है बहुत पुराना एजुकेशन सिस्टम, तो आप सबको पता ही है कि एजुकेशन किस तरीके से उस टाइम पर दिया जाता था बच्चों को। तो इंडिया में उस सिस्टम को समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पहले हमारे पास बहुत बड़े-बड़े ऐसे लोग थे जिनने हमारी इंडिया को प्राउड फील कराया है। तो आखिर वो किस एजुकेशन सिस्टम से उनने पढ़ाई की होगी कि वो इतने ज़्यादा इंटेलिजेंट बने, इस बारे में हम समझेंगे इस चैप्टर में। इसी के साथ हम ख़त्म करते हैं हमारा इंग्लिश सिलेबस का ओवरव्यू, जिसमें कि हमने अपनी दोनों बुक्स कवर करी हैं। हमारी नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे the first book honeydew के साथ और उसके फर्स्ट चैप्टर को हम स्टार्ट करेंगे the best Christmas present in the world. और मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताना चाहती हूँ कि मैग्नेट ब्रेन्स पर 100% फ्री कोर्स अवेलेबल है सिक्स से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक, वो भी सारे स्टेट बोर्ड्स में। तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें अगर आपको पसंद आया, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि आप इन सारे वीडियोस से अपडेटेड रह सकें। Thank you.